गुद मोणीं दियु स्टूडेंट्स, हावा युवार? फाइट, ओके, सु स्टूडेंट्स, आजका हमारा सब्चेक्ट है मैंट्स, ओके, और मैंट्स में आचल करने वाले हैं मिसिंग नंबर्स, जैसे हमने इंग्लिग्स चो लगाओ सब्चेक्टने न, उसमें आपने मिस मिसिंग लट्र किया लग, तो आज हम करेंगे मैं मिसिंग नंबर्स, तो फिस्ट फोल चुडेंट्स, टेकाओ जैसे हम लगव करेंगे, सु यह आजम लग करेंगे, So, C students, हमने जैसे missing letters दिये, right, वैसे ही हमको missing numbers सने, तो आपको ऐसे boxes में अलग-अलग numbers दिये हैं और blanks दिये, right, तो वो blank में जो भी number नहीं लिखा है, मतलब जो भी number missing है, right, तो वो आपको वो blank में लिखना है, right, तो अभी हम first one देखते हैं, okay, तो यह है number one, then blank, then number three, then again blank, and number five, students, अभी तक हमने one to number seven तक अउरेडी हमने return work अपना complete कर लिया है, तो आपको number seven तक सारे numbers साथ है, right, तो यह अपको यह number one तक है, तो आपको बॉम के बाद गुम के बाद गुम के बाद गुम के बाद गुम के बाद गेगा number two, तो ये जो मेरन हो रता है कर अ कि Anchoration या ले मिन नाइख़ against कल ना videos झालची पिन ये लिगन स्याओंग गवैब जाइ़ लं़र लिister है MA नंबर लिद दे लाइ़ उ। 350 लाइ़ r. झाल क्पास्ज हर लाइ़ हो रता ही नंबर ल ख उता हैंघे पर देखो, ते ले, slampy line, slippy line and then stranding line, number four, so one, two, three, four and five, completely, okay, now we will do second line, okay, तो देखो फ्रेंज, ने आपर पे आपको bank दिया है, then number three, then number four, then again blank and then number six, तो हमने इस किसने कैसे दिया, हमने बेले numbers बोलें, one, two, five, तो यहाँ पर six तफ है, तो हम one, two, six तफ आपको पेर number बोलना है, okay, one, two, three, four, five, six, done, तो देखो, three, three अपने बोला रा, तो three के पेरे मुझ सारा बोला है, yes, number two, two, three के पेरे मुझ आएगा number two, तो यहाँ आपको पुम सारा बोला लिखेंगे, yes, number two, जैसे आपको number two लिखा इसे आपको यहाँ आपको number two लिखना, so number two अपको अपको पुम सारा बोला है, जैसे, two, three, four, five, yes, तो यहाँ पुरा पुम सारा बोला बोला है, तो पेरे मुझ से आपको यहाँ आपको अपको यह अपको यह सारा बोला है, 2, 3, 4, 5, 6 दख चुरो, अभी हम करते हैं घर्ड, ओके, तो देखो अगे, अगो हम ब्लेंग है तो फिर से ब्लेंग, फिर नमबर 5 नमबर 6, नमबर 7 तो चलो, अभी मुझे बता हूं कि 5 के पर कौन साने को रहेगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 तो 5 के मेरे कुछ साने को रहेगा Yes, नमबर 4 तो यहां पर रहोड़े, तो रहोड़े लिखेंगे और तो 4 के मेरे कुछ साने को रहेगा Yes, नमबर 3 तो यह जो फिर्स्ट रहेगे है ना स्टुनेंट्स, वहां पर आपको रिखना है Number 3 So, number 3 यह जो बिखेंगे Sleeping line, slanting line, को Okay, number 3 पर इसके बाल Yes, number 4 So, 4 यह जो रहेगे लिखेंगे लिखेंगे Slanting line, sleeping line, standing line So, 3, 4, 5, 6, and 7 Done, पुचल, अभी हाँ, next line करते हैं, okay So, देखो, पहले यहां पर blank है Yes, number 2, then again blank Number 4 and number 5 So, पुचल, फॉर्स नमबर कुछ साना है? तो 2 के बेरे कुछ साना नमबर आया? Yes, number 1 So, यहां पर रहाँ, जो फिर्स्ट रहेंगे लिखेंगे उसी में हाँ लिखेंगे number 1, okay So, number 1 तो इक तब straight line और standing line बनाते हैं, कैसे ही बनता है? So, 1, 2, then yes, number 3 So, यहां पर यह जो blank है, उसमें हाँ लिखेंगे number 3 Pilling, sleeping line, slanting line, and then आपको कर देना है curves, okay So, 1, 2, 3, 4, 5 Done, चलो, अभी हम next line करते है So, पेरे देखो, यहां पर number 3 दिया है Then blank, then again blank, then number 6, then number 7 Okay, तो चलो, 3 के बाद कुन सा है बराएंगा? Yes, आपको आते है numbers So, 3 के बाद दाएगा number 4 Yes, तो आपको आपको लिखें है number 4 Slanting line, sleeping line, standing line, number 4 Done, so 3, 4, yes 6 रे पेले कुन सा number रेगा? Number 5, yes Then आपको आपको लिखेंगे number 5 Sleeping line, slanting line, and then count, okay So, 3, 4, 5, 6, 7 चलो, यह हमने time कर लिया, भी हम करेंगे next line So, चलो, number 3 लिखा ले Then number 4, then number 5 Then आपको ब्लाइंट दी है, और अगे इंपलाइंट दी है Alright, तो तो देखो 3, 4, 5 5 के बाद कुन सा हम राएगा? Yes, students, right Number 6 So, यहांपर हम लिखेंगे number 6 Number 6 अपको पलेगा देना को Dan आपको रपको ब्लाइंट को बाद राएंट यह बन्दया हमारा number 6 Okay, so 6 के बाद कुन सान करेगा? Yes, number 7 जो भी हमने last टिखादा number 7 So, sleeping line, and then sliding line तो सुराज आपने ये सारे missing numbers अच्छे से लंग किये आपको भी गर पेज की practice करनी है और उसके साथ थोड़ा सा homework करना है तो आपको आपकी match की SW book निकाली है और आपको open करना है page number 19 ओके और आपको ये पूरा page आपका homework है और अच्छे से अपना work करना है Thank you